समय से पूर्व यह समय बीत जाने के बाद भी अनेक भोगनाएं भोगते हुए भी शरी छूडता नहीं है तो अकाल की मृत्यू है जबकि सत्यूग और त्रेतायूग के अंदर अमर इसलिए कहा कि वहां अकाले मृत्यू नहीं है पूरी आयुश्य भोग कर फिर स्वाइच्छा से देह को त्याग करते हैं और वो देह को त्याग करते वो भी कैसे करते हैं तो जैसे ही आत्माओं ने पूरा काल भोग लिया फिर उनको इच्छा उत्पन होती है अभी बहुत समय हो गया इस चोले के अंदर अब ये चोला छोड़ करके नया चोला धारन करना चाहिए तो पुरे परिवार को बुला करके इकठा करके उनके साथ बैठ करके उन्हें ये कहते हैं यहां से जाने की इच्छा है नये चोले को धारन करने की इच्छा है जैसे नये वस्त्र पहनने की यहां पर खुशी होती है वैसे वो आत्माओं भी खुशी से सबसे विदाई लेते हैं और विदाई लेने के बाद नये चोले में जाने की जो खुशी है तो जैसे आज क और इसी तरह खुशी-खुशी से उसको विदाई देते हुए वो नए चोले को धारन करता है। इसलिए उसको अमर लोक कहा गया कि जहां मृत्यू भी एक महत्सव है। स्वाई ज्छा से देह को त्याग करके नए शरीर को धारन करते हैं। लेकिन द्वापर और कल्यूग को मृत्यू लोक कहा जाता है। मृत्यू लोक इसलिए अकाले कभी भी मृत्यू आ जाती है, बुलावा आ जाता है, व्यक्ति की इच्छा हो या नव हो उसको जाना पड़ता है। इसलिए उसको मृत्यू लोक कहा जाता है। तो जब पूणियां क्षिन होता है, तो सत्यूग और रेता है यूग से वुना मृत्यू लोक में प्रवेश पाते हैं, क्योंकि बीच में से तो कोई घर में जा नहीं सकता है, तो मृत्यू लोक में प्रवेश पाते हैं, और इस प्रकार जन्म मृत्यू के चक्र के अंदर आत जाते रहते हैं कितना गोहिय से गोहिय गोपनिय ज्ञान भगवान अर्जुन को यह संसार चक्र के विशय में समझा रहे हैं और फिर भगवान कहते हैं कि जो अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मुझे याद करते हैं उनकी आवश्यकताओं को मैं पूरा करता हूँ यह गैरंटी भगवान की सिवाई तो और कोई नहीं ले सकता है और जितना प्यार से भगवान को याद करो तो जैसे दुनिया में भी कहा जाता याद से याद मिलती है हम किसी को प्यार से अगर याद करते हैं तो वो भी हमें याद करता है थोड़ी देर में फोन आ जाता है पूछें के भाई कैसे याद किया बस आपकी याद आ गए तब उस समय ऐसा महसूस होता है कि अरे दिल से हम याद ही कर रहे थे और दिल से याद किया तो देखो याद का प्रतिउत्तर मिला कि उस व्यक्ति ने भी फोन कर दिया तो इस तरह से भगवान को भी जब हम दिल से याद करते हैं अनन्य भाव से याद करते हैं इतना प्यार से याद करते हैं तो वो भी हमें याद करता है और इतना ही नहीं लेकिन वो guarantee लेता है कि आपकी जो आवश्यक्ता है उन आवश्यक्ताओं को भी मैं पूरा कर देता हूँ कई बार जीवन में कई लोगों ने यह अनुभव किया होगा कि कोई मुसीबत में है और जब देखते हैं कोई व्यक्ती हमें मदद नहीं कर सकता है और उस समय दिल से भगवान को याद करो दिल से अनन्य भाव से विसस को याद करो अचानक कहां से कोई ऐसे जैसे फरिश्टे के रूप में कोई आ जाता है व्यक्ती ही आ जाता है मदद करके चला जाता है उसके जाने के बाद मैसुस अरे हमने तो उसका नाम भी नहीं पूछा हमने तो वो कहां रहता है ये भी नहीं पूछा उसका फोन नंबर तक नहीं लिया लेकिन जो दिल से याद किया न तो भगवान उसकी आवश्यक्ता को उस वक्त उस व्यक्ति को माध्यम बना करके उसकी पूरी कर देता है ये कई बार कई लोगों को अनुभो होगा लेकिन उसके बाद हम भूल जाते हैं दुनिया में कोई व्यक्ति अगर मदद करे तो कितनी बार ठैंक्स मानते रहते हैं हर बार कितनी जगह उसका गायन करते रहते हैं कि ये व्यक्ति ने मेरी आवश्यक्ता को पूरा किया मेरे समय पर मुझे मदद किया कितने लोगों को सुनाते हैं और भगवान जो बिना बोले हैं आ करके ऐसे मदद करके चले जाते कभी उसका thanks भी मानते है या कभी किसी को सुना है अभी हमने कि भगवान ने कैसे मुझे समय पर मदद किया करके तो देखिए शायद इतना प्यार उत्पन होंगा अंदर से भगवान के प्रती भी और जब इतना प्यार उत्पन होंगा तो भगवान भी कैसे उसको response नहीं करे तो इसलिए भगवान कहते है जो अनन्य भाव से मेरे दिफिय स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मुझे याद करते हैं उनकी आवश्यक्ताओं को मैं पुरा करता हूँ और जो कुछ भी उनके पास है उनकी रक्षा भी करता हूँ कितनी मड़ी गैरंटी है आवश्यक्ता को पुरा करता है और जो कुछ भी है उसकी रक्षा भी करता हूँ मुझे एक गटना याद आती है ऐसे समय पर कि एक माताजी थी उस माताजी के पास जो भी कुछ था पूंजी थोड़ा पैसे था कुछ सोना था और कोई नहीं था उसका तो उसने सोचा कि जो कुछ भी है मैं इश्वर को अरपन कर देती हूँ रात को उसने सारी पोटली बांधी और बांध करके जो भी उसके पस था सुदा में चावल जितना पोटली बांधी और उसने सोचा कि चलो मैं जब जाओंगी तो लेके जाओंगी अपने साथ में और अपनी बैग तयार किया और रात को सो गई वो पोटली रखके रात में उसके गर में चोर आये का जोर ने सारा घर जैसे ऐसे तहस-नहस कर दिया हो अंदर से हर अनाज के डब्बे खाली कर दिये सब कुछ खाली कर दिये कि जरूर ये बुढिया के पास कुछ तो होगा धन्माल होगा सोचते हुए सारा उलट पुलट कर दिया माता जी सोही हुई थी उस कमरे में नहीं गए तो उसको पता भी नहीं चला कान से थोड़ा उंचा सुनती थी तो ये भी नहीं पता चला कि गर में कोई चोर गुसा हुआ है सोही थी वो जिस बैग के अंदर उसने अपनी पुझी रखी हुई थी उस बैग को भी उठाओ खोल करके सारा सामान निकाल करके देखने लगे लेकिन बुड़िया ने उस पोटली को अपने साड़ी के अंदर ऐसे छुपा कर रखी थी वो साड़ी भी निकाली लेकिन वो साड़ी के अंदर से वो बाहर गिरा नहीं और सारा मैदान करके फिर चले गए चोर जो कुछ भी हात लगा उनके कुछ इलक्ट्रोनिक चीजे थी टीवी था ये था वो उठा करके लेके गए दूसरे दिन सुबह में माता जी जब उठती है सारा घर देखती है अरे ये कौ कौन चोर आये एकदम उसको याद आया मेरी पोटली देखने गई तो पोटली सुरक्षित थी इतनी खुशी हुई उसको कि अरे देखो भगवान ने कैसे मैंने सच्चे भाव से ये सोचा था कि मैं इसको इश्वर अर्पन करूं तो मेरी ये पूंजी जो थी उसको चोर के हाथ लगने नहीं दिया तो आवश्शक्ता को भी पूरा करता है और उन भक्तों के पास जो कुछ भी है उसकी रक्षा भी वो करता है तो यही बात यहां गीता के अंदर भगवान ने कही सोचने की बात है युद्ध का मैदान है और इश्वर कैसे जो अनन्य भाव से भक्त करने वाले हैं उसकी रक्षा और सुरक्षा करते हैं यह बात सुना रहे हैं कहने का भावार्थ यह को हिंसक मैदान तो है यह नहीं लेकिन जीवन के संघर्ष वाले क्षेत्र के अंदर जब व्यक्ति अनेक प्रकार के संघर्षों से गुजरता है तो भगवान उसको बताते हैं कि किस तर तु भगवान को अपना सार्थी बना ले और जब भगवान को अपना सार्थी बना लेंगा तो फिर कैसे वो सहचता से सरलता से जीवन को पूरा कर सकता है उसके बाद भगवान ने यहां एक और बहुत सुंदर गुही बात सुनाई है और कहते हैं कि जो मेरे वा ये चरम चक्षू से तो देखा नहीं जा सकता है अव्यक्त जो है इसलिए पुनह अर्जुन को ये बात स्पष्ट करते हैं कि जो ज्ञान के चक्षू के आधार से मुझे नहीं जानते हैं और अज्ञानता पुर्वक मुझे देवताओं के रूप में याद करते हैं सोचते हैं ये देवी देवताओं जो है वही परमेश्वर है तो देवताओं के रूप में याद करते हैं और श्रद्धा पुर्वक उनको पूछते हैं वो देवताओं के बीच में जन्म लेते हैं जैसे जिसके संसकार होते हैं उसी अनुसार पूजा करते हैं और इसी लिए जिसके दिव्य संसकार उजागर होते हैं देवताओं की भक्ति करते हैं परमात्मा समझते हुए तो भगवान कहते हैं उसकी गती भी क्या होगी क्योंकि जिसने बहुत काल से जो अभ्यास किया है उसी की स्मृतियंत समयाती है तो वो देवताओं के बीच में जाकर जन्म लेते हैं फिर भगवान कहते हैं जो पित्रों को पूजते हैं वो पित्रों के पास जाते हैं और जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं वो उन ही के बीच में जाते हैं या सुक्ष्म गुई गती समझाई है भगवान ने कि शरी छोड़ने के बाद वो कहां जाते हैं तो जो देवताओं के उपासना करते हैं परमात्म समझ करके वो उनके बीच में जाकर जन्म लेते यानि अच्छे संस्कारों वाले लोगों के बीच में जाकर जन्म लेते जो पित्रों को पूझते हैं वो उनके पास जाकर के जन्म लेते लेकिन आज की दुनिया के अंदर आज से पाँच अजार साल पहले महर्शी वेद व्यास जी ने जो ये बात देखी थी कि कल्यूक के अंत में लोग इंस्टन फ्रूट चाहते हैं और इसलिए तंत्र मंत्र का सहारा लेते हैं तो ऐसे जो तंत्रिक विद्याओं वाले होते हैं जो भूत प्रेत की उपास न करते हैं तो उसकी गती क्या होगी जरूर है कि वो उसी के बीच में जाकर के जन्म लेते हैं यानि उनकी भी सद गती नहीं होती है दुर गती ही कहेंगे वो भी किसी के परवश ही हो जाएंगे और गलत कार्य के लिए उनका इस्तमाल होगा इसी लिए ये बहुत सुक्ष्म गुये गती भगवान ने समझाई अरजुन को यानि आज की दुनिया के अरजुनों को कि जो लोग समझते हैं कि हम शौट कट से इंस्टन फूरूट प्राप्त कर ले और इसलिए तांतरिक पूजाओं के द्वारा उसको साधने का प्रैतन करते हैं उनकी गती क्या होगी कई लोग सोचते हम थोड़ी करते करवाते हैं न जो लोग करते हैं उनकी ऐसी गती होगी नहीं या सुक्ष्म बंधन है कर्मों का चाहे करते हैं या करवाते हैं वो दोनों ही उसके कर्म बंधन में बन जाते हैं और इसलिए जो करवाने वाले हैं वो भी उसी बुरी गती को ही प्राप्त होते हैं कितना स्पष्ट गीता के अंदर ये गती ईश्वर ने समझाई ये गोहिय गोपनिय ज्यान भगवान अर्जुन को देते हैं और इसलिए भगवान ने यही प्रेणा दी कि कभी भी जीवन के अंदर ऐसे निम्न कक्षा के बले शॉर्ट कट हो प्राप्ती सहज हो जाती हो या कुछ हासल भी कर ले जीवन के अंदर परन्तु ये तरीका गलत है इसलिए क्यों नहीं हम अपनी हमेशा अच्छी गती में रहें अच्छे संस्कारों वाले घर में जन्म लें अच्छी परवरिश में पलें तो यही तो सद गती है स्रेष्ट गती है तो कभी भी ऐसी मनसा को ले करके जीवन के अंदर कोई कर्म नहीं करे जिससे फिर हमारी बुरी गती हो ऐसा सुक्ष्म ज्यान गीता हमें समझाती है गीता हमें दे रही है तो उसी के आधार से हम अपने जीवन के अंदर आगे बढ़े भगवान ने बहुत सुन्दर कहा यहां पर कि अर्जुन कोई फल फूल या जो भी श्रद्धा से देता है इश्वर को अरपन करता है श्रद्धा के साथ उसे मैं स्विकार करता हूँ भगवान कहते हैं भगवान ये नहीं देखता है कि आप क्या चीज ले करके आएं लेकिन भगवान भावना को देखता है इसलिए भक्ती में भी कहा गया है कि भगवान भावो का भूखा है तो भगवान अर्जुन को कहते है कि कोई भी व्यक्ति चाहे फल फूल जो भी श्रद्धा से ले आते हैं मैं उसे स्विकार करता हूँ अतह अर्जुन तो जो कुछ आरादना करता है मुझे समर्पित कर कितना स्पष्ट मुझे समर्पित कर जब सर्वस्व त्याग हो जाएगा तब योग से युक्त हुआ तो कर्मों के बंधन से भी मुक्त हो जाएगा समर्पन भाव के साथ जो कर्म का अच्रण करते हैं तो उसमें त्याग सहज हो जाता है और तब वो बंधन में भी नहीं बंधता है और कर्म बंधन उसे भी मुद्थ हो जाता है इसलिए भाव से भगवान के सामने हम जाए जो हमारे पास कुछ है उसको अगर श्रद्धा से हम अर्पित करते हैं तो भगवान स्विकार करता है और जब ईश्वर स्विकार करता है तो कई घुना अधीक करके देता है इसलिए दिखाते हैं बक्ती में भी कि सुदामा चावल मुठी लेकर के गया लेकिन भगवान उसको प्यार से स्विकार करता है और जब प्यार से स्विकार किया तो रिटर्न में कितना प्राप्त हुआ तो भगवान चीज को नहीं देखता है भाव को देखता है और इसलिए हम बेश रधा से जो कुछ भी भगवान को अर्पित करते हैं तो भगवान प्यार से उसको स्विकार करता है और हमें कई प्रकार के कर्म बंधनों से भी मुक्त कर देता है कितनी सुन्दर बात कही और फिर इस अध्याई के अंत में मन मना भव होने के लिए प्रेरित करते हैं और कहते हैं अरजुन को कि संसार में सभी प्राणियों के प्रती मेरा संभाव है बगवान कभी पक्षपात नहीं करता है किसी को कम किसी को ज्यादा नहीं देता है बगवान का प्यार अविरल हर आत्मा के प्रती निरंतर एक समान होता है लिकिन जिसकी जितनी पातरता होती है उतना वो खीज लेता है इस रूप से कोई अधीक प्यार पाता है कोई कम पाता है बगी भगवान का प्यार अविरल एक समान सारे संसार की आत्माओं के लिए है जिस तरह सूर्य की रोशनी सारे संसार के लिए है परन्तु अगर मैंने अपना घर ही ऐसा बनाया जिसमें खिड़की दर्वाजे ही नवो तो वो प्रकाश मेरे घर में तो नहीं आ सकता है लेकिन जो खिड़की दर्वाजे अधिक रखते हैं तो उनके घरों में भरपूर उजाला होता है ठीक इसी तर जीवन के अंदर भी जितना हमारे अंदर के दर्वाजे खुले हैं मन के दर्वाजे खुले हैं बुद्धी के दर्वाजे खुले हैं रिदई के दर्वाजे खुले हैं उतना हम भी उस परमात्म के सने को प्यार को शक्ती को अधिक प्राप्त कर सकते हैं लेकिन अगर मेरा मन संकुचित है, बुद्धी बंद है, एकदम क्लोज्ड है, रिदय के अंदर कोई ऐसा स्थान ही नहीं है, यह रिदय के अंदर भावनाएं भी बहुत संकुचित है, तो इश्वर के प्यार को प्राप्त करने की पात्रता नहीं है. तो इसी लिए भगवान कहते हैं, कि संसार में सभी प्राणियों के प्रती मेरा संभाव है, ना किसी से द्वेश, ना पक्षपात, किन्तु जो मेरी अनन्य भाव से सेवा करता है, वो मेरा मित्र है और मैं उसका मित्र हूँ. ओफर स्विकार है, भगवान मित्रता ओफर कर रहे हैं, क्या स्विकार है, भगवान की दोस्ती को जो स्विकार कर लेता है, फिर उसका तो कहना ही क्या? तो इसलिए आज भगवान गीता के महावाक्यों के द्वारा ये उफर करते हैं, क्यों जो अनन्य भाव से, माना जो मुझे प्यार करता है, और मेरी सेवा करता है, वो मेरा मित्र है और मैं उसका मित्र हूँ. तो भगवान भी हमसे मित्रता जोड़ना जाता है, अब हमारे उपर है कि हम उसकी मित्रता को कितना स्विकार करें, फिर भगवान कहते हैं, भगवान की मित्रता कैसी है, ये देखो, भगवान कहते हैं, जो अत्यंत दुराचारी है, दुनिया के अंदर अत्यंत दुराचार पर निष्चय बुद्धी होकर एक बार अगर उनके जीवन में कोई मोड आ जाए और उस मोड के बाद वो निष्चय बुद्धी बन जाए निष्चय बुद्धी बनकर अनन्य भाव से मेरी शरण को ग्रहन कर लेता है और सेवा करता है वो सादू मानने योग्य है इतना विशाल दिल तो भगवान का ही हो सकता है और किसी का नहीं हो सकता है इसलिए भगवान कहता है कि वो मेरी शरण में अगर एक बार आ गया तो सादू मानने योग्य है अत्यंद दुराचारी भी और वह परम शांती को प्राप्त होता है वह कभी भी नश्ट नहीं होता फिर धर्मात्मा, ब्रामनों, योगियों, राजरिशियों का तो कहना ही क्या इसी लिए है अर्चन मन मना भव मध्याजी बव मन मना भव यानि मन को मेरे में लगाओ प्रेम से मेरे में लगाओ तो मध्याजी बव प्राप्ति क्या है कि ब्रह्मा, विश्णु, महेश में, मध्य में कौन है विश्णु, तो विश्णु पुरी की राजाई में जाने के योगियों वो बन जाते है तो जो प्यार से मन को मेरे में लगाते है रिटर्न में भगवान उसको क्या देता है सुदामा को चावल मुठी का मैल मिला तो यहां भगवान कहते जो मन मना भव है मध्याजी भव वर्दान भी मिल गए प्राप्ती भी कि ब्रह्मा, विश्नु, महेश ये तीनों में मध्य में है विश्नु विश्नु पुरी में जाने के योग्य बन जाता है विश्नु पुरी में जाने का पास्पोर्ट प्राप्त हो जाता है ओफर मन्जूर है इश्वर की तो यह है राज विद्या गोहिय योग नववाध्याई समाप्त होता है ओम शान्ति झाल झाल